नमस्कार, TheNagari News की खास पेशकश चुनावी नगरी में आपका स्वागत है। मैं हूं ललित वर्मा। अब तक हमने बात की खींवसर और देवली उनियारा की सीट की, क्योंकि ये दोनों ही सीटें काफी रोमांचक है। यहां पर मुकाबला त्रिकोणीय है। चलिए अब रुख कर लेते हैं अलवर का, क्योंकि रामगढ़ पर भी upchunav होने जा रहे हैं। जुबेर खान जो Congress के विधायक थे, उनके निधन के बाद ये सीट खाली हुई थी और यहां से upchunav हो रहे हैं। लेकिन रामगढ़ की सीट पर सीधी टक्कर BJP और Congress की है, क्योंकि न तो यहां से तीसरा मोर्चा कोई सक्रिय रूप से यहां पर चुनाव लड़ रहा है और न ही कोई दिग्गज निर्दलीय प्रत्याशी यहां पर चुनावी मैदान में है। रामगढ़ की सीट कहीं ना कहीं BJP के खाते की मानी जा रही है, क्योंकि भाजपा से सांसद और केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव की रणनीति यहां पर सफल हुई है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र से 2240 मतों से पीछे रही थी। लेकिन इसी प्रकार गत विधानसभा चुनाव में Congress के जुबेर खान ने यहां पर 17,313 वोटों से जीत हासिल की थी। तो वहीं भाजपा से बागी होकर चुनाव लड़ने वाले सुखवंत सिंह को यहां से बहत्तर हजार दो सौ छियालीस वोट प्राप्त हुए थे, जबकि भाजपा के अधिकृत उम्मीदवार जय आहूजा को महज चौंतीस हजार दो सौ निन्यानवे वोटों से संतोष करना पड़ा था। लेकिन upchunav में पूरी तरीके से केंद्रीय मंत्री यादव का दमखम देखने को मिला। उन्होंने खुशवंत यादव को टिकट दिलाने में अपनी महत्वपूर्ण जो भूमिका है वो तो निभाई, साथ ही जय आहूजा को भी भाजपा नेताओं का समर्थन दिलवाया। यदि बात करें खुशवंत सिंह और जय आहूजा के वोटों की, यदि दोनों के वोटों को ही काउंट किया जाए तो एक लाख छह हजार पांच सौ पैंतालीस वोट मिले थे, जबकि जुबेर खान जिन्होंने Congress के टिकट से चुनाव लड़ा था उनको महज नवासी हजार पांच सौ उनसठ वोट मिले थे, यानी कि दोनों के वोट Congress से कहीं ज्यादा थे। लेकिन अब केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव की रणनीति काफी काम आई है और उन्होंने सुखवंत यादव को टिकट दिलवाया है। तो वहीं Congress की अगर बात की जाए तो जुबेर खान के बेटे आर्यन खान को यहां से टिकट दिया है और अल्पसंख्यक वोटों को साधने का यहां पर Congress का पूरा प्रयास रहा है। इसके साथ ही जुबेर खान की जो छवि रामगढ़ में रही है, उस छवि के आधार पर सहानुभूति के वोट भी Congress यहां पर देख रही है। तो रामगढ़ में सीधी टक्कर है आर्यन खान और सुखवंत यादव की। ऐसे में अब देखना होगा कि यहां पर केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र सिंह यादव का जो वर्चस्व है, जो छवि है, वो काम आती है या फिर अल्पसंख्यक वोटों के सहारे सहानुभूति यहां पर जीत हासिल करती है। आप देखते रहिए TheNagari News की खास पेशकश चुनावी नगरी। अगली कड़ी में एक और हॉट सीट की बात करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।